तो गाइज अगर आप एक यूटूबर है यूटूब पर वीडियोज अप्लोड करते हैं तो आपके मन में एक सवाल जरूर से उठ रहा होगा बाई कि मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ इतना इतनी मेहनत से वीडियो यूटूब पर अप्लोड कर रहा हूँ copyright free video किसी का लेते हो कहीं से कोई website होती है बहाँ से और copyright free music आप ले लेते हो दोनों को मिला कर आप YouTube पर upload कर देते हो अगर आप ऐसा करते हो तो भाई आपका channel non monetize नहीं होगा भाई आपका channel कभी भी monetize नहीं हो पाएगा because अगर आप ऐसा करते हो तो भाई आपको reuse content की problem आती है जब आप अपने channel को monetization के लिए भेजेंगे तो YouTube की तरब से आपको mail मिल जाएगा कि आपका channel पर reuse content है तो आपको इससे बचने के लिए क्या करना है भाई आपको आपको जो आप वीडियो लियो हो copyright free music copyright free दोनों को जोड़कर आप अपना voice over कीजिए अपनी उस वीडियो में अपना voice दीजिए तो आपका channel monetize हो जाएगा कोई भी विक्कत नहीं होगी कापी सारे ऐसे channels है जो भाई अपनी voice over देकर channel monetize करके लाखों में रुपे earn कर रहे हैं सो भाई second category की बात करते हैं तो आप क्या करते हो भाई किसी movie के बारे में top 10 movie के बारे में बताते हो तो आप उनमें क्या करते हो उन movie को बताते समय भाई आप छोटी छोटी clips उस वीडियो में यूज करते हो जिससे कि क्या है भाई अगर आप जरासी भी लंबी क्लिप उसमें यूज कर दें तो आपको copyright claim मिल सकता है और copyright claim मिलेगा तो आपको strike भी भाई वो company दे सकती है जिसने वो film launch किया है वो film जिसकी है भाई आप उसको upload करके पैसा कमा रहे हो तो उसको हग है कि भाई वो आपको strike दे दे और strike आपको चैन फिल्म के clips के साथ में और आपको clips पांस से या दस सेकेंड के बीच में ही रखनी है काकि आपको claim भी ना मिले और भाई strike भी ना मिले बलकि वो paid है अगर वो paid है और आप उनको free में दिखा रहे हो तो आपको वो company 110% strike देगी भाई क्योंकि उन्होंने वो paid रखा और आप किसी application या website की मदद से उनको free में दिखा रहे है फिरी में watch करा रहे हो तो आपको strike पड़ सकती है और strike पड़ेगी तो आपका channel terminate कर दिया watch कर रहे हो और जो category आपके channel की है आप किस तरिके content डाल रहे हो मुझे नीचे comment करके लिखिए बाई मैं आपका reply दूँगा और आपको बताऊंगा जिन बाई का नहीं बता पाया हूं उनको instagram पर message कर देना बाई instagram की id जो है आपको side में दिख रही है आप यहां पर message कर सकते हो तीसरी category में आप क्या करते हो किसी भी वीडियो को उठाते हो और उसका dub करना चालू कर देते हो यानि film वीडियो को आप dubbing करते हो यान dubbing channel जिसको हम आसान बासा में dubbing channel कहते हैं तो बाई dubbing channel अगर आपका है और आप उसमें भी video clip अधिक यूज करोगे और आप उसको upload करते को यूटिुब पर तो आपको 45 पर्सकती तो आपको इस तरीके का channel भी नहीं करना है अगर आप इस तरीके का channel करेड करते तो आपको clock परसकती है मेरा कहना है आप इस तरीके का जो 02 चैनल 55 अनके लाखों में अरने के भाहिस तरीके के channel बनाए कर लेकिन वह दिमाग से काम कर थोड़ा सा वीडियो क्लिप यूज करते हैं उसके बाद में वॉइस ओबर साथ साथ में वॉइस ओबर भी देते हैं तो उनका चैनल मॉनोटाइज भी हो जाता है और कहीं कोई दिक्कत नहीं होने बाली और कॉपिराइट क्लेम भी उनको नहीं मिलता है चैनल आता है वह वाई स्टेटर्स आप किसी भी चैनल को देख लिए जो कॉपिराइट फ्री नहीं है तो आपको क्लेम मिलेगा आप ज्यादा यूज करे हो तो इस कंपनी आपको श्ट्राइख दे सकती है आपको क्या करना है स्टेटरस वीडियो में जो फोटो यूज करते हो वह वी वह व्यूज प्रीक्राइट क्लेम आपको वहां से मिल सकता है तो क्लेम मिलने से कुछ भी क्लेम copyright claim मिल जाए लेकिन copyright strike से आपको बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता है copyright claim से आपको क्या होता है आपके जो आपका जो revenue है उस वीडियो का बो copyright claim जिसने दिया उसको चला जाता है बाखी कोई फरक आपके चैनल पर देखने को नहीं मिलता है तो स्टेटस वीडियो में आपको क्या करना है आपको बोईस ओवर आपकर कर सकते हो तो करिए और आप जितना चाहिए उतना copyright वीडियो प्लस copyright music का यूज कीजिए स्टेटस वीडियो में तो आपका चैनल कहीं भी दिक्कत नहीं देगा आपका चैनल ग्रोग कर जाएगा तो भाई इतने सारे टॉपिक मैंने कवर किये थे अगर इस में से भी आपका चैनल रह रहा है तो आप कमेंट कर दीजिए मैं आपको इस्टेग्राम पर बता दूँगा कि आपका चैनल मोनोटाईज होगा या नहीं तो भाई अग दीख लीजिए और चार अजार गंटे के लिए यह बाला और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए भी आइकन दिखाई देरा होगा आपको कर दो भाई इतनी अच्छी इंफरमेशन आपके लिए लाता हूं में